अगर आप IELTS के कैंडिडेट हो, IELTS कर रहे हो, अच्छा बैंड स्कोर लेना चाहते हो, हर एक टाइप की इंफॉर्मेशन हम आपके पास लेकर आते हैं। एंड आप देख सकते हो सर वाई बहुत पूछ रहे हैं हर एक क्वेश्चन के बाद। इवन के मैंने उनको राइट आंसर भी दिया, बट उसके बाद भी स्पीकिंग में मुझसे वाई पूछा जा रहा है। और प्लस अभी 6 जुलाई का रिजल्ट आया है। 6 जुलाई का रिजल्ट आने में नियर अबाउट 17% स्टूडेंट को 5.5 बैंड स्कोर दिए गए हैं स्पीकिंग में। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम है आज की डेट में स्पीकिंग। स्टूडेंट अच्छे से इवन आंसर भी देता है बट उसको सोल्यूशन नहीं मिलता। तो welcome on my YouTube channel. अगर आप IELTS के कैंडिडेट हो तो must subscribe this channel, because ये चैनल आपकी हेल्प करेगा 100% आपका डिजायर बैंड स्कोर लेकर आने में। 6 जुलाई का एग्जाम हुआ था रिसेंटली, ओनली 10 डेज पहले। उस एग्जाम में 2 रीडिंग के पैसेज 100% सेम फ्रॉम है आवर पीडीएफ। भगवान की फोटो देखी, स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रही है। मोस्ट ऑफ स्टूडेंट के माइंड में आता है कि सर स्क्रीन रिकॉर्डिंग तो फेक भी बन जाती है, जहां फिर स्क्रीनशॉट फेक बन जाते हैं। I agree with you, but screen recording कभी भी फेक नहीं बनती। अगर आप बन जाती तो मुझे कमेंट में डेफिनेटली बताना। रिजल्ट भी देख सकते हो स्टूडेंट के, हमारे 9 9 बैंड स्कोर हैं। अब मैं आपको बताता हूं सोल्यूशन। स्पीकिंग के बाद सोल्यूशन क्या है। उससे पहले एक अपडेट और है, 15 को भी जो एग्जाम हुआ था 15 जुलाई को, उसमें राइटिंग टास्क 2 100% सेम फ्रॉम है आवर पीडीएफ। स्क्रीन रिकॉर्डिंग आप स्क्रीन के ऊपर चलेगी आफ्टर दिस रिजल्ट। सोल्यूशन आपको बताता हूं, जब भी आपका थर्ड पार्ट हो, जिसे हम फॉलो अप द क्वेश्चन बोलते हैं, फॉलो अप के क्वेश्चन में आप जब एग्जामिनर आपसे वाई पूछता है तो फर्स्ट ऑफ ऑल अपने माइंड में एक चीज रखें कि मुझे आंसर उस वे में देना कि एग्जामिनर पजल ना हो। जब वो ज्यादा पजल हो जाता है तब जाकर वो वाई पूछता है। फर्स्ट सेकंड इज, जब भी आप फॉलोअप में आंसर दे रहे हो, आपने 3 एंड 4 लाइंस में आंसर देना है एंड कोशिश करनी है कि वहां पर झूठ नहीं बोलना, क्योंकि मोस्ट ऑफ टाइम हमने सीनियर से, टीचर से सुना है कि स्पीकिंग तो झूठों का हब है, बट झूठों का हब अब नहीं रहा, वो पहले था, वो चला गया जमाना, अब नया जमाना आ चुका है। सो, जब भी आप फॉलोअप का क्वेश्चन का आंसर दो, आपने क्या करना है, विद एग्जाम्पल देना है, 100% ट्रू विद एग्जाम्पल। अगर आप आंसर देते हो फॉलोअप क्वेश्चन का 3 टू 4 लाइंस में, मैं गारंटी देता हूं वो वाई नहीं पूछेगा। सो, आपने क्या करना है, विद एग्जाम्पल आंसर देना है। फॉलो कर ले इस चैनल को मोर अपडेट के लिए। आई होप दैट कि आपका एग्जाम इन द फ्यूचर अच्छा हो।